Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए BSc third year paper third physical chemistry का exam 2024 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, जो कि बिलासपुर यूनिवर्सिटी वालों के लिए है। और ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। सबसे पहले देखेंगे यूनिट फर्स्ट के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव का समीकरण देते हुए फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव को समझाइए। सेकेंड क्वेश्चन है, क्वांटम यांत्रिकी के अभिगृहितों को समझाइए। थर्ड क्वेश्चन है, श्रोडिंजर तरंग समीकरण को व्युत्पन्न कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, प्रसाम्यनीकरण तरंग फलन पर टिप्पणी लिखिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, साइनोसाइड तरंग के लिए समीकरण क्या है। सिक्स क्वेश्चन है, त्रिज्यीय फलन एवं कोणीय फलन को समझाइए। अब देखेंगे यूनिट सेकेंड के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, आणविक कक्षक सिद्धांत के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है, सी टू एच टू अणु में संकरण एवं अणु की ज्यामिति स्पष्ट कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है, संयोजकता बंध विधि तथा आणविक ऑर्बिटल विधि की तुलना कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, संकरित कक्षक एसपी में प्रयुक्त होने वाले परमाणविक कक्षकों के गुणांकों की गणना कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, sp2 संकरण के निर्माण में भाग लेने वाले आणविक कक्षकों के गुणांकों की गणना कीजिए। अब देखेंगे यूनिट थर्ड के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, घूर्णन स्पेक्ट्रम पर समस्थानिकों का प्रभाव समझाइए। सेकेंड क्वेश्चन है, कंपन के मूल तरीके को सुनिश्चित करने के रैखिक अणुओं के लिए सूत्र क्या है। थर्ड क्वेश्चन है, एच सी एल व सी ओ घूर्णन वर्णक्रम देते हैं जबकि एन टू और सी एल टू नहीं, क्यों? फोर्थ क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम तथा ऊर्जा स्तरों में इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण को समझाइए। फ्रैंक क्वांटम सिद्धांत का गुणात्मक वर्णन कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, सी एच फोर में किस प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण संभव है? अब देखेंगे यूनिट फोर्थ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, मोलर चालकता एवं सीमित मोलर चालकता में अंतर बताइए। सेकेंड क्वेश्चन है, ओस्टवाल्ड के तन-, तनुता नियम व इसकी सीमाओं की विवेचना कीजिए। इसका सत्यापन किस प्रकार किया जाता है? थर्ड क्वेश्चन है, कोलराउश नियम का उपयोग कर अति अल्प विलेय लवणों की विलेयता की गणना कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, वैद्युत कण संचलन प्रभाव पर टिप्पणी लिखिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, अभिगमनांक पर टिप्पणी लिखिए। अब देखेंगे यूनिट फिफ्थ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, कैलोमल इलेक्ट्रोड के सिद्धांत एवं कार्य पद्धति का वर्णन कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है, क्विन हाइड्रोन इलेक्ट्रोड पर टिप्पणी लिखिए। थर्ड क्वेश्चन है, सांद्रता सेल क्या है? अभिगमन रहित सांद्रता सेल का वर्णन कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, संक्षारण क्या है? इसके बचाव की विभिन्न विधियां लिखिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, एक सेल में हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पर विद्युत वाहक बल जीरो दशमलव दो तीन छः चार वोल्ट है तो सेल के पीएच की गणना कीजिए। हमारा प्रश्न यहीं खत्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की वीडियो देखनी हो तो कमेंट कर कर अपने टॉपिक बताइए ताकि उनकी भी वीडियो मैं अपलोड कर सकूं। Thank you.